तो भाई शुरुआत करना चाहूंगा इंडिया पाकिस्तान के मैच के साथ, और भैया मैच की लग गई पूरी तरीके से पनौतिया, सारा मूड ऑफ कर दिया। ऑल thanks to BJP का टप्पू जय शाह। इस आदमी को पहले से पता था कि जहां पर ये मैच रखवा रहा है वेन्यू के ऊपर, वहां पर भयंकर बारिश हो सकती है, लेकिन फिर भी इसने वो वेन्यू सिलेक्ट किया और अपनी पीठ को थपथपाने का काम किया। इससे साफ पता चलता है कि भैया ये कितने बड़े चाणक्य के कितने बड़े पुत्र हैं, साफ साफ ये चीज समझ में आ जाती है। अब उसके बाद हम लोग तो यहाँ गरियाने का काम कर रहे हैं, लेकिन इसके अलावा बीजेपी के जो चड्डीधारी चिंटू है वो भी जय शाह के ऊपर, टप्पू भाई साहब के ऊपर अपनी फ्रस्ट्रेशन निकाल रहे हैं। दिखाना चाहता हूं आपको स्क्रीन के ऊपर, ये है मिट्टर सिन्हा का एक ट्वीट जिसमें लिखते हैं कि दिस छपड़ी BCCI 11 is good for nothing. अबे छपड़ी बीसीसीआई 11, टीम इंडिया भी यहां पर लिखा जा सकता था, लेकिन बीसीसीआई को छपड़ी बुलाने का काम किया गया है। और बीसीसीआई किसके अंडर में आती है ये तो आप लोगों को अच्छे तरीके से पता है। आगे लिखते हैं, इनसे बस पाकिस्तानियों को हक करा लो, एड शूट करा लो, डांस करा लो और फेस्टिवल पे ज्ञान दिलवा लो, इसके अलावा तो ये छपड़ी पनाई करते रहते हैं। भैया छपड़ी पने पर लेवल आ चुका है। मुझे लग रहा है मिट्टर सिन्हा ने ड्रीम इलेवन पर टीम बनाई थी और सोच रहा था कि आज मैं यहां पर बहुत पैसे जीत कर निकलूंगा, शायद पूरे महीने का खर्चा ड्रीम इलेवन से ही निकलवा लूं, क्योंकि मोदी जी तो यहां पर बेरोजगार बना ही चुके हैं। लेकिन इसकी लग गई पूरी तरीके से पनौतियां। अब इस मैच के बीच में भी कुछ फोटोज निकल कर आई जिन्होंने भक्तों को पूरी तरीके से अपसेट करके रख दिया। ये फोटोज देखने के बाद आज सुबह भक्तों को पॉटी तक भी नहीं आई। सबसे पहले फोटो अपनी स्क्रीन पर देखिए, यहां पर इंडिया पाकिस्तान के प्लेयर हैं और पाकिस्तान के जो प्लेयर हैं वो इंडिया के एक प्लेयर के शू का लेस बांध रहे हैं। इस फोटो में एक बड़ा मैसेज छुपा है कि भैया दोनों देश के जो पॉलिटिशियन हैं वो आपस में एक दूसरे को लड़वाने में लगे रहते हैं। सेंटिमेंट मीडिया ये क्रिएट करने में लगी रहती है कि पाकिस्तान बहुत खराब है, वहां पर बैठ के क्रिएट किया जाता है कि इंडिया बहुत खराब है। लेकिन जब टीम की बात आती है, जब गेम की बात आती है, तो आखिरकार प्लेयर्स किस तरीके से आपस में घुले मिले हुए हैं। ये फोटो देखने के बाद भक्तों का पेट जो है पूरी तरीके से अपसेट हो गया, क्योंकि यहां पर प्यार की बात हो रही है, क्योंकि यहां पर अमन की बात हो रही है। इनको चाहिए खून खराबा, मार पिटाई, नस्सा पाड़ देंगे, सर फाड़ देंगे, तभी तो इनका खाना हजम होता है। एक और फोटो आपको दिखाना चाहता हूं जो इसी कड़ी में एक और फोटो है। यहां पर भी इंडिया पाकिस्तान की टीम के प्लेयर्स हैं और दोनों टीम के प्लेयर्स जो हैं आपस में हंसी ठट्टा कर रहे हैं, एक दूसरे से वार्म welcome दिखा रहे हैं एक दूसरे को। इसको भी देखकर भक्तों को काफी ज्यादा मिर्चें लग रही थी। इसलिए भी कहा गया था मित्र सेना के द्वारा कि भाई इनसे पाकिस्तानियों को, पाकिस्तानी प्लेयर्स को हक करवा लो, उसके अलावा तो ये पूरी तरीके से छपड़ी है। मतलब अगर तुम प्यार की, शांति की बात करते हो तो तुम छपड़ी हो जाते हो एकदम से। वाह क्या बात है भाई। ये चीज सेम वही है जो गदर टू में सनी पाजी ने, तारा सिंह ने बोली थी कि दोनों देश की जनताएं आपस में एक दूसरे से प्यार करती हैं, लेकिन ये सिर्फ जो पॉलिटिशियंस हैं वो आपस में एक दूसरे को लड़वाने के चक्कर में लगे रहते हैं अपनी पॉलिटिक्स को चमकाने के लिए। खैर आगे बढ़ना चाहता हूं और आपको दिखाना चाहता हूं कि आखिरकार जय शाह, जिसकी वजह से मैच की पनौतियां लगी, वो करने में क्या बिजी था। मतलब उसने ये मैच का वेन्यू रखा, यहां पर बारिश सबको पता थी, उसको क्यों नहीं दिखाई दे रहा था? क्योंकि ये गुज्जू भाई साहब जो हैं ये बिजनेस करने में बिजी थे। अपने स्क्रीन पर इसको देखिए, पहले का इसका ट्वीट है जहां इसने लिखा था congratulations Viacom 18 for winning the BCCI media rights for both linear and digital for next 5 years. India cricket will continue to grow in both spaces after IPL and WPL. We extend the partnership at BCCI media rights as well. Viacom 18 किसी से भी नहीं छुपा है, अंबानी की कंपनी है और ये भाई साहब जो है मीडिया राइट्स बेचकर और पैसे इकट्ठे करने का काम कर रहे थे। भाई आखिरकार क्या करे हमारा टप्पू, ताऊजी के इलेक्शन के लिए चंदा भी तो इकट्ठा करना है भाई साहब को। मैच की एक और हाईलाइट आपको दिखाना चाहता हूं, गौतम गंभीर। जी हां, गौतम गंभीर का एक फोटो और एक वीडियो बहुत ज्यादा वायरल हो रहा था, जहां पर कल मैच में ये कमेंट्री करता हुआ नजर आ रहा था, लेकिन कुछ दिन पहले भाई साहब ने क्या बोला था, जरा दोनों को स्क्रीन पे लगा रहा हूं, देख लीजिए एक बार।
लेकिन एक खिलाड़ी के तौर पर क्या आपको लगता है कि भारत और पाकिस्तान के बीच में मैच होना चाहिए? What you have to say on this?
नहीं होना, देखिए नहीं होना चाहिए जब तक, और इसके बारे में मेरे को बहुत क्रिटिसाइज किया गया है और मैं हमेशा मानता हूं कि कोई क्रिकेट मैच, कोई भी इवेंट हमारे जवानों की ज़िंदगी से बड़ा नहीं है, कोई भी।
लेकिन।
वीडियो और टप्पू के इस नमूनेपन को देखने के बाद मेरे को सिर्फ यही सवाल दिमाग में आता है कि सारे गधे आखिरकार बीजेपी में क्यों भरे पड़े हैं। फिर अब आगे बढ़ना चाहता हूं और बात करना चाहता हूं jawan के बारे में, जो इस टाइम पर काफी ज्यादा ट्रेंड कर रही है और भाई किंग खान ने पूरी तरीके से यहां पर आग लगा रखी है। जितने भी एडवांस बुकिंग के रिकॉर्ड है सबकी लंका लगा दी गई है। अपने स्क्रीन पर देखेंगे, jawan ने 24 घंटे में तोड़ा पठान का रिकॉर्ड, 24 घंटे में 1,65,000 से भी ज्यादा टिकट एडवांस में बुक, 10 करोड़ से ज्यादा की कमाई एडवांस टिकट के द्वारा हुई। जहां पर यह आंकड़ा 1,65,000 लिखा गया है, तरन आदर्श के ट्वीट को देखेंगे तो ये 2 लाख तक भी इस टाइम पर टच करने वाला है। और अभी एडवांस बुकिंग खुले हुए सिर्फ 2 ही दिन हुए, आज तीसरा दिन चल रहा है, अभी तो 3-4 दिन और बाकी हैं भाई। लेकिन पता है इससे भी ज्यादा सोशल मीडिया पे ट्रेंड क्या कर रहा है और मुझे किस चीज को देखकर पूरी तरीके से रोंगटे खड़े हो गए, वो है वो वाला सीन जहां पर शाहरुख खान कह रहे हैं कि बेटे को हाथ लगाने से पहले बाप से बात कर।
बेटे को हाथ लगाने से पहले बाप से बात कर।
बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि किंग खान यहां पर समीर वानखेड़े को उनके मुंह पे तमाचा मारने का काम करे, लेकिन मुझे पता है क्या लगता है, मुझे ये लगता है कि अमित शाह और नरेंद्र मोदी को जवाब दिया है यहां पर शाहरुख खान ने इस वाले डायलॉग के साथ, क्योंकि यार समीर वानखेड़े अकेले शाहरुख खान के बेटे पर हाथ नहीं डाल रहे थे, पीछे उनके कौन था ये बात आपको और मुझे भी अच्छी तरीके से पता है। जेम्स ऑफ बॉलीवुड टाइप के लोग, सुशांत सिंह वाले जो जनता है और जो बॉयकॉट बॉलीवुड में लगे रहते हैं, साध्वी प्राची जैसे लोग जो हैं, इस टाइम पर ये कह रहे हैं कि भाई चाहे कुछ भी हो जाए गदर 2 का रिकॉर्ड नहीं तोड़ पाएगी। और भैया गदर 2 असली ब्लॉकबस्टर है, लेकिन आपको दिखाना चाहता हूं कि भैया किंग खान और सनी देओल भी यहां पर साथ में आ चुके हैं jawan की प्रमोशंस के लिए। जरा देखो अपनी स्क्रीन के ऊपर ये वीडियो और इस वीडियो को देखने के बाद आधे बॉयकॉट गैंग को तो कॉन्स्टिपेशन हो जाएगा और आधे को लूज मोशन लग जाएगी और दोनों के दोनों की तकलीफ तब ठीक होगी जब ये पिक्चर रिलीज हो जाएगी उसके बाद। खैर आगे बढ़ना चाहता हूं और अब बात करना चाहता हूं एक और ट्रेंडिंग खबर के बारे में। आदित्य एल वन बात कह रहे हैं सोलर मिशन जो है वो पूरी तरीके से कामयाब हो चुका है और दिखाने की कोशिश करी जा रही है कि जैसे अब इंडिया जो है वो सन के ऊपर भी पहुंच जाएगा दो चार दिन के अंदर, लेकिन सच्चाई क्या है नहीं बताएंगे आपको। भक्त क्या कह रहे हैं जरा देख लीजिए एक बार स्क्रीन के ऊपर। अंकिता जी हैं, कहती हैं कि Bharat is going to the sun, what a feeling. India जो है अब चाइना के साउथ, सॉरी मून के साउथ के बाद अब सन के ऊपर पहुंचने वाला है। एक और दिखाता हूं आपकी स्क्रीन के ऊपर। कड़क चाय मैडम है जो कहती है ISRO will launch Aditya L one mission September to study sun. Chandrayaan का जो पॉइंट था उसका शिव शक्ति नाम रखा गया और आदित्य एल वन का जो पॉइंट है उसका नाम बाल हनुमान पॉइंट रखा जाए। यहां पर इस तरीके की बात करी जा रही है इन, लेकिन ढक्कनों को यह नहीं पता है कि ये आदित्य एल वन जो है ये सन के ऊपर लैंड नहीं करने वाला है। आपको एक बार बताता हूं कि क्या है मिशन, कहां पर लैंड करने वाला है। Aditya L one mission is expected to reach observation point in four months. It will be placed in the halo orbit around Lagrangian point या फिर लैग्रेंजियन पॉइंट जो भी इसको कहा जाता है, which is 1.5 million kilometre away from earth in the direction to the sun. Aditya L one से रिलेटेड एक और खबर है जो भक्तों को काफी ज्यादा पसंद नहीं आएगी, जरा अपनी स्क्रीन पर देख लीजिए। एक फोटो और साइड में news, meet Nigar Shaji from Tamil Nadu Tenkasi, Aditya L one mission project director. Aditya L one की जो प्रोजेक्ट डायरेक्टर है वो एक मुस्लिम महिला है। अफसोस नरेंद्र मोदी इनको बुला करके या फिर इनके पास जाकर के इनको thank you नहीं बोलेंगे जैसे वो एस सोमनाथ जी के पास गए थे। इसके साथ आगे बढ़ना चाहूंगा और बात करना चाहूंगा जी ट्वेंटी समिट के बारे में। आठ से दस को होने वाली और भैया इंटरनेशनल डंका तो यहां लगने वाला है असली तरीके का। पता चला कि जी ट्वेंटी समिट की डेकोरेशन के लिए गवर्नमेंट ने शिवलिंग लगाने का काम किया है। अब ये कोई बहुत गलत चीज नहीं है, लेकिन शिवलिंग को क्या बुलाया जा रहा है और शिवलिंग के ऊपर सीवर का पानी यहां पर डाला जा रहा है।
भी फाउंटेन भी है जो कि पालम टेक्निकल एयरबेस के सामने है बना हुआ, उसको लेकर भी बहुत ज़्यादा अब विरोध हो रहा है या फिर राजनीति शुरू हो गई है।
देखिए, जितनी भी चीज़ों को लगाया गया है वो आर्टिफैक्ट्स हैं। अब आप जिस नज़रिए से उसको चाहें देख लीजिए। हमारे हिंदुस्तान का तो आप ये देखिए कि परंपरा है कि हम पत्थर को भी भगवान समझते हैं, तो आप अगर उसको भगवान समझ में आता है तो भगवान देख लीजिए, वरना वो एक आर्टिफैक्ट्स है। आप जिस।
क्या कहा जा रहा है कि भैया ये शिवलिंग नहीं है, ये तो आर्टिफैक्ट है, लेकिन मैं आपको स्क्रीन पर दिखाना चाहता हूं एक वीडियो चला करके। अब आप खुद मुझे बताओ ये लगाए गए हैं, ये शिवलिंग है या ये आर्टिफैक्ट है? अगर इसको आर्टिफैक्ट बुलाया जा रहा है तो भैया ये हिंदू धर्म की अब तक की सबसे बड़ी वाली इंसल्ट है जो बीजेपी का ही अपना एक चड्डी कर रहा है। इसको लेकर के आम आदमी पार्टी कह रही कि इसके ऊपर जो पानी डाला जा रहा है वो सीवर का पानी है। आम आदमी पार्टी ने इसको लेकर के दिल्ली के एलजी के अगेंस्ट एक कंप्लेंट भी करी है। मतलब यह शिवलिंग लगाया गया, उसको आर्टिफैक्ट बुलाया जा रहा है और उसके ऊपर सीवर का पानी डाला जा रहा है। आखिरकार किस चीज का बदला ले रहे हो तुम हिंदुओं से? इसी साथ आना चाहूंगा अपनी आखिरी खबर की तरफ और ये है ग्रीस से रिलेटेड। थोड़े दिन पहले हमारे चाय वाले चिचा ग्रीस गए थे पनौतियां कैसे ना लगती, आप अपनी स्क्रीन पर इस खबर को देखिए। इसके जंगलों में लगी भीषण आग, 20 से ज्यादा लोगों की हुई मौत। वैसे तो ये बहुत सीरियस अपने आप में खबर है। पनौती चचा यहां पर होकर आए थे तो पनौती तो लगनी थी ना यहां पर, इसलिए कहता हूं दूर रहा करो चचा पनौती से। इसी के साथ इस वीडियो को यही खत्म करना चाहूंगा। अब आपका क्या रिएक्शन इन सारी खबरों के ऊपर नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ। अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन दबा के, Subscribe का बटन दबा के बेल आइकन को जरूर दबाओ। गोदी मीडिया के मुंह पर अगर तमाचा मारना है तो 10 मिलियन तक पहुंचना पड़ेगा, उसके लिए Subscribe का बटन दबाए जाओ और बेल आइकन को भी दबाए जाओ। मुलाकात करूंगा आप सब लोगों से इस चैनल के अगले वीडियो में।